हेलो दोस्तों, आप सबों को अपने इस यूट्यूब चैनल IDEAL APPROACH में स्वागत करता हूँ। आज हम फिर क्वेश्चन लाए हैं कुछ, देखते हैं इसको कैसे बनाते हैं और उम्मीद करते हैं पिछले सारे क्वेश्चंस को आप रिवाइज कर रहे होंगे। चलिए शुरू करते हैं। यहाँ बोला है एक सब्जी वाले ने, एक सब्जी वाले ने 80 संतरे 3 रुपये प्रति संतरा के हिसाब से खरीदा। ठीक है, कितना संतरा खरीदता है ये जवाब दीजिए। कितना संतरा खरीदता है? तो जवाब होगा 80 संतरा खरीदता है। जब संतरा खरीदने गया तो उस, उस संतरा का रेट यानी कि दर उसको क्या पता चला, यानी कि उस संतरा का क्या दर था? 3 रुपया प्रति संतरा। 3 रुपया प्रति संतरा का मतलब क्या हुआ पता है कि एक संतरा का दाम 3 रुपया। ठीक है, जब गया खरीदने तो दुकानदार उसको बोला होगा, सब्जी बेचने वाला, कि एक रुपया में, ए, 3 रुपया में एक संतरा देंगे। तो वो बोला कि भैया हमको 80 संतरा दे दीजिए। ठीक है, तो आप 80 संतरा का क्रय मूल्य निकाल लीजिएगा। ठीक है, क्योंकि एक संतरा का क्रय मूल्य है 3 रुपया, तो 80 संतरा का क्रय मूल्य ज़्यादा हुआ तो आठ तिया चौबीस, दो सौ चालीस रुपया ऐसे ही मुँह पे हो गया, कुछ करना ही नहीं पड़ा, लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ा, मुँह पे ही हो गया ये। तो अब, अब आपको ऐसा भी आदत डालना है कि, अ, लिखने की ज़रूरत नहीं है, फटाक से मन ही मन आपको कर लेना है। तो आगे कह रहा है उनमें से 10 संतरे भिखारियों को मुफ्त बांट दिए। क्या किया, 80 संतरा जब वो खरीदा तो वो 10 संतरा क्या कर दिया, भिखारियों को बांट दिया। ठीक है, ठीक है, मुफ्त में, यानी उसका कोई पैसा नहीं आया उसको। और शेष, शेष संतरों को 4 रुपये प्रति संतरा के भाव से बेच दिया। यानी कि शेष संतरा कितना, शेष संतरा मतलब बचा हुआ संतरा, यानी 70 संतरा उसके पास अब बच गया होगा। इसी 70 संतरा को वो बेचता है 4 रुपये प्रति संतरा, यानी कि एक संतरा को, को बेचता है 4 रुपया में, तो 70 संतरा को कितना बेचता है ये पता करेंगे तो उससे ये पता चलेगा कि उसको पैसा आया उतना या नहीं आया, जितना में वो ख़रीदा था उतने में वो आया या नहीं आया, ये पता चलेगा। तो उस अनुसार से पता चलेगा कि लाभ हुआ है या हानि हुआ है। ठीक है, तो उसके बाद कहता है उसका लाभ प्रतिशत कितना था। तो लाभ प्रतिशत पूछ रहा है, तो पहले लाभ हमको पता चल जाएगा तो उसका प्रतिशत हम निकाल देंगे। तो 80 संतरा है तो 80 संतरा का डायरेक्ट हम निकाल लेते हैं, 80 संतरा का क्रय मूल्य, क्रय मूल्य का मतलब आप समझ रहे होंगे खरीदा गया मूल्य, यानी कि कितना हम खरीदा। तो क्योंकि ये क्वेश्चन प्रॉफिट एंड लॉस का है तो इसलिए हम क्रय मूल्य वर्ड यूज करते हैं तो अच्छा रहता है। तो आठ तिया चौबीस, दो सौ चालीस रुपया। कैसे हुआ दो सौ चालीस रुपया? क्योंकि एक संतरा तीन रुपया में खरीदता है तो अस्सी संतरा कितना में खरीदेगा, ज़्यादा में खरीदेगा, ज़्यादा में गुना हो जाएगा तो अस्सी और तीन गुना करेंगे तो हो जाएगा दो सौ चालीस रुपया। ठीक है, चलिए आगे। आगे कहता है दस संतरा वो भिखारियों को दे दिया तो शेष संतरों को चार रुपया प्रति संतरा के भाव से बेच दिया है। यानी कि अब देखिए यहाँ पे, यहाँ पे मुंह पे ही हो जाएगा, उतना लिखने की ज़रूरत नहीं। क्या कर रहा है, सत्तर संतरा अब उसके पास बचा और उसी को चार रुपये प्रति संतरा में बेचता है, यानी कि एक संतरा का, का विक्रय मूल्य चार रुपया है तो सत्तर संतरा का विक्रय मूल्य ज़्यादा होगा तो सात सौ अट्ठाईस, दो सौ अस्सी रुपया हो जाएगा। तो लिखेंगे सत्तर संतरा का विक्रय मूल्य बराबर दो सौ अस्सी रुपया। तो देखिए ये ज़्यादा हो गया ना इसको, यानी फ़ायदा हो गया ना, भिखारी को भी दे दिया, एक सेकेंड, भिखारी को भी दे दिया और, और ज़्यादा दाम में बेच के फ़ायदा भी कमा लिया। कितना फ़ायदा कमाया, यानी कि लाभ हो गया उसको। तो लाभ कितना हुआ ये निकाल लेते हैं, तब उसका प्रतिशत निकाल देंगे, क्योंकि लाभ का ही प्रतिशत पूछ रहा है, बोल रहा है ना कि कितना उसका लाभ प्रतिशत कितना हुआ। तो लाभ प्रतिशत निकालने के लिए पहले लाभ निकालेंगे और उसका प्रतिशत निकाल लेंगे। तो 280 में बेचा, खरीदा था 240 में, तो टोटल उसको 40 रुपया का उसको फ़ायदा हुआ। अब इसी का प्रतिशत पूछ रहा है, तो प्रतिशत लाभ बराबर लाभ निकालने के लिए सौ से गुना ए प्रतिशत निकालने के लिए जिस किसी का भी प्रतिशत निकालेंगे, यानी कि इस चालीस का प्रतिशत निकालना था तो उसमें सौ से गुना कुल से भागा, तो कुल भागा कितना, हमेशा क्रय मूल्य नीचे होता है, ये बात, बात आपको बताएं तो 240, तो 240 नीचे, ठीक है, जीरो जीरो कट गया, छः चार छः चौबीस। अब काटने की ज़रूरत नहीं है, क्यों? क्योंकि आपको याद करवाए हैं क्या कि अगर इस फॉर्म में आ जाएगा तो मान लीजिए यहाँ पे तो एक छुपा हुआ है तो एक बटे छः ही है ना ये, तो एक बटे छः में सौ से गुना होता है तो क्या होता है, वो परसेंट में चेंज हो रहा है, यानी हमको काटने की अब ज़रूरत नहीं है। अब एक बटे छः का हम परसेंटेज याद किए हुए हैं कि एक बटे छः का होता है सोलह पूर्णांक सोलह पूर्णांक दो बटे तीन परसेंट। बस हो गया यही आंसर, ठीक है। इसीलिए टेबल आपको याद कराया गया है। टेबल याद करने से क्या होता है कि टाइम बहुत कम लगता है। तो देखते हैं आंसर है या नहीं। सोलह पूर्णांक दो बटे तीन, हाँ बी नंबर है, ठीक है। चलिए आगे आगे शुरू करते हैं। आगे क्या कर रहा है, सत्रह किलोग्राम चावल का मूल्य, किलोग्राम मतलब ये शॉर्ट में किग्रा लिखा है, ठीक है, इसको किलोग्राम ही पढ़ते हैं, किग्रा भी बोल सकते हैं या किलोग्राम, तो ये किलोग्राम का शॉर्ट फॉर्म है। सत्रह किलोग्राम चावल का मूल्य आठ सौ पचास रुपया है, उसमें से बारह किलोग्राम चावल पचपन रुपया प्रति किलोग्राम पर बेचा गया। उसमें से कितना किलोग्राम, बारह किलोग्राम, यानी कि सत्रह किलोग्राम था तो उसमें से वो बारह किलोग्राम क्या कर दिया, बारह किलोग्राम को कितना में बेचा, कितना रेट में बेचा, यानी किस दर में बेचा, पचपन रुपया प्रति किलोग्राम, ठीक है, यानी कि एक किलोग्राम का दाम पचपन रुपया, ठीक है। तो शेष चावल कह रहा है, तो शेष चावल किस भाव पर बेचा जाए कि कुल पर कुल पर दस प्रतिशत लाभ हो, ठीक है। तो यानी कि यहाँ देखिए सत्रह किलोग्राम चावल का मूल्य आठ सौ पचास रुपया है, ठीक है, मूल्य यानी कि क्रय मूल्य, ठीक है। लेकिन अब वो क्या किया, बेचा तो बारह किलोग्राम जो है बेचा वो किस रेट से, पचपन रुपये प्रति किलोग्राम। तो पहले देखते हैं कि बारह किलोग्राम बेचा था तो उसको कितना रुपया आया, ठीक है। तो ये देखते हैं, तो जानते हैं कि हम जानते हैं कि यहाँ पे दिया गया है एक किलोग्राम चावल का विक्रय मूल्य पचपन रुपया, क्योंकि बेच रहा है ना, कर रहा है ना, पचपन रुपया प्रति किलोग्राम पर बेचा गया। पचपन रुपया प्रति किलोग्राम पर बेचने का मतलब है कि एक किलोग्राम का विक्रय मूल्य पचपन रुपया, तो बारह किलोग्राम का विक्रय मूल्य ज़्यादा होगा तो ज़्यादा में गुना हो जाएगा, तो डायरेक्ट हम गुना ही करते हैं, ठीक है। अब जो है ना आपको जितना शॉर्ट हो सके उतना लेके चलना है, क्योंकि अब तक आपको बच्चों की तरह पढ़ा रहे थे, तो अब धीरे धीरे जैसे हम आगे बढ़ेंगे वैसे से थोड़ा सा थोड़ा सा मैच्योर की तरह पढ़ेंगे, ठीक है। तो लिखेंगे बारह किलोग्राम चावल का विक्रय मूल्य बराबर, ठीक है, बराबर कितना वो गुना हो जाएगा, पचपन और गुना बारह, इसको गुना करते हैं, बारह पच्चीस साठ के शून्य बाकी छः, बारह पच्चीस साठ और छः छियासठ, ठीक है, इतना रुपये छः सौ साठ रुपये, यानी कि बारह किलोग्राम जब वह चावल बेचा ना तो उसको छः सौ साठ रुपया मिला, ठीक है। और ख़रीदने में टोटल आठ सौ पचास रुपया उसको वो ख-, में ख़रीदा था, तो अभी भी उसको और लाना है तब ना लाभ है। तो बोल रहा है कि हमको, अब बोला है क्वेश्चन में कि हमको दस प्रतिशत का लाभ कमाना है, तो दस प्रतिशत का लाभ कमाने के लिए बचा हुआ जो चावल है उसको कितना में बेचें, ये पूछ रहा है, ठीक है। तो इसको तो बारह किलो का तो इतना में बेचा छः सौ साठ रुपया में, तो कह रहा है कि बचा हुआ को किस भाव से बेचें कि कुल पर, यानी टोटल जो भी सत्रह किलो है उस टोटल पर हमको दस परसेंट का लाभ हो, ठीक है, ये पूछ रहा है। तो बचा हुआ कितना है, पाँच के जी और बचा है, यानी इसी पाँच के जी को कितना में बेचें कि टोटल को, टोटल पर हमको एक सौ दस परसेंट का, मतलब ये दस परसेंट का लाभ हुआ। अच्छा ये बताइए, दस परसेंट का लाभ होने का मतलब है कि हमारे पास कुल यानी कि बारह किलो और पाँच किलो दोनों को मिला के हमारे पास टोटल विक्रय मूल्य एक सौ दस परसेंट के बराबर होगा कि नहीं। अगर हम टोटल पे दस परसेंट का प्रॉफिट कमाना चाहेंगे तो कुल पर, कुल पर दस परसेंट का प्रॉफिट कमाना चाहते हैं, कुल पर यानी कि बारह किलो और पाँच किलो दोनों को मिला के यानी कि सत्रह किलो पर, तो बताइए ये दोनों को मिला देंगे तो टोटल विक्रय मूल्य एक सौ दस परसेंट के बराबर होगा या नहीं, क्योंकि बोला है कि दस परसेंट प्रॉफिट होना चाहिए, यानी कि हंड्रेड परसेंट होता है क्या, सीपी होता है, तो सीपी से ज़्यादा दस परसेंट और होना चाहिए, ये मांग रहा है, ये कह रहा है दस परसेंट का ना प्रॉफिट, इसका मतलब सौ से सौ परसेंट से दस परसेंट ज़्यादा, यानी कि एक सौ दस परसेंट टोटल एसपी होना चाहिए, तभी ना दस परसेंट का प्रॉफिट होगा, है कि नहीं। अगर टोटल एसपी एक सौ दस परसेंट के बराबर होगा तभी तो दस परसेंट का प्रॉफिट होगा, ये समझ रहे होंगे। तो यानी इसका मतलब अगर हम एक सौ दस परसेंट का हम, आ, वैल्यू निकालें तो हमको पता चल जाएगा कुछ कुछ। देखिए क्या होगा, यहाँ इसको पहले मिटाते हैं।
देखिए हम जानते हैं हंड्रेड परसेंट का क्या वैल्यू है। हंड्रेड परसेंट का वैल्यू है हमारा आठ सौ पचास रुपया, है कि नहीं? यहाँ है ना सत्रह किलोग्राम चावल का मूल्य आठ सौ पचास रुपये, ठीक है। तो उसी तरह से क्योंकि हमको टोटल पर दस परसेंट का प्रॉफिट कमाना है, यहाँ बोल रहा है टोटल पे दस परसेंट का प्रॉफिट कमाना है, तो इसका मतलब टोटल पे हाँ, टोटल का जो होता है एसपी वो एक सौ दस परसेंट के बराबर होना चाहिए। तो एक सौ दस परसेंट का पहले हम वैल्यू निकाल लेते हैं। तो ये आपको हम सिखा ही चुके हैं कि कैसे हो लिखा लिख रहे हैं, परसेंट परसेंट कट के एक जीरो एक जीरो कट के एक जीरो एक जीरो कट गया। अब हम करेंगे गुना, तो गुना अगर करेंगे ग्यारह पच्चीस पचपन, ग्यारह आठ अट्ठासी, पाँच तिरानवे, इतना रुपये, यानी कि टोटल टोटल मिलाया जाए, यानी कि बारह किलो तो शुरू में बेचा छः सौ साठ रुपया में, बाकी पाँच किलो को बेचेगा तो बारह किलो बेच के जो आया, फिर पाँच किलो बेच के जो आया, ठीक है, पाँच किलो बेच के जो आया रुपया, तो उस दोनों को मिला के, यानी कि बारह किलो जितना बेचा वो और पाँच किलो बेच के जितना आया वो, तो दोनों मिलाकर देखेंगे कि हमारे पास टोटल रुपया आ गया नौ सौ पैंतीस रुपया, ठीक है। तभी तो पूरा में दस परसेंट का प्रॉफिट होगा। अगर नौ सौ पैंतीस हमको बोल रहा है ना कि पूरा में दस परसेंट का प्रॉफिट कमाना है, तो दस परसेंट का प्रॉफिट का बोल रहा है ना क्वेश्चन में कि हमको बचे हुए को कि, किस भाव से बेचा जाए कि दस कुल पर दस परसेंट का प्रॉफिट हो, कुल पर। तो ये तो अभी तक हम जान रहे हैं कि, कि कुल पर दस परसेंट का प्रॉफिट होने का मतलब टोटल जो हमारे पास पैसा आएगा, टोटल जो पैसा आएगा, बारह किलो बेच दिए वो पैसा, फिर बाकी जो पाँच किलो बेच दिए वो पैसा, दोनों मिला के जो टोटल पैसा आएगा वो नौ सौ पैंतीस रुपया आना चाहिए, तभी वो एक सौ दस परसेंट के बराबर होगा, ठीक है। और जब एक सौ दस परसेंट के बराबर होगा तो इसका मतलब दस परसेंट का प्रॉफिट होगा, है कि नहीं। तो अब सवाल ये नहीं पूछ रहा है कि टोटल आपके पास कितना विक्रय मूल्य है, ठीक है, टोटल रुपया आपके पास कितना आया, ये नहीं पूछ रहा है। ये नहीं पूछ रहा है कि टोटल को आप कितना में बेचिएगा कि दस परसेंट का लाभ हो, ये नहीं बोल रहा है, टोटल के बारे में नहीं बोला है, बोला शेष को। देखिए क्वेश्चन गौर कीजिए, क्वेश्चन का है शेष चावल को, शेष चावल मतलब बचा हुआ चावल को, बचा हुआ चावल को किस भाव में बेचें। तो हम जानते हैं भैया छः सौ साठ रुपया तो बारह किलोग्राम चावल बेचे तब आया, छः सौ साठ रुपया बारह किलो बेचे तब ना आया। तो इसमें से हम छः सौ साठ और नौ सौ पैंतीस रुपया टोटल है, टोटल हमारे पास नौ सौ पैंतीस रुपया आया, और जिसमें कि छः सौ साठ रुपया वो पैसा है जब हम बारह किलो चावल बेचे तब, और बाकी जो बचा है वही तो पाँच किलो चावल बेचे तो आया होगा, है कि नहीं। तो यानी कि पाँच किलो चावल का विक्रय मूल्य हमको पता चल जाएगा। लिखेंगे फाइव के जी चावल का विक्रय मूल्य बराबर क्या हो जाएगा, नौ सौ पैंतीस तो टोटल रुपया आया उसके पास, हाँ टोटल रुपया है, उसमें से हम क्या करेंगे छः सौ कितना है, बारह किलो बेचा तो छः सौ साठ रुपया, छः सौ साठ रुपया घटा देंगे, ठीक है, तो हो जाएगा पाँच, तेरह में से छः घटा तो हो जाएगा तेरह, तेरह, तेरह में से छः गया सात, और ये हो गया आठ में से छः घटा दो, दो सौ पचहत्तर रुपये। यानी कि पाँच किलो जो चावल था ना उसको वो दो सौ पचहत्तर रुपया में बेचा था, ठीक है। लेकिन ये ये नहीं बोल रहा है कि बच, फिर यहाँ एक बात और भी गौर करना है कि बचा हुआ चावल का दाम नहीं पूछ रहा है कि बचा हुआ चावल को कितना में बेचेगा, ये नहीं बोल रहा है। गौर कीजिएगा, लोग यही पे धोखा खा रहे हैं। ये नहीं बोल रहा है कि बचा हुआ चावल को आप कितना में बेचेगा, ठीक है, ये बोल रहा है बचा हुआ चावल को आप किस भाव में बेचिएगा, रेट, यानी कि एक किलो का दाम कितना होना चाहिए, ठीक है। भाव जहाँ होता है ना, भाव, दर, रेट, तो उसका मतलब कि आपको एक यूनिट का कुछ भी निकालना है तभी पता चलेगा, क्योंकि आप मार्केट में कुछ भी खरीदने जाते हैं तो एक ही यूनिट का कुछ भी पूछते हैं पहले दाम, तब जाके आप डिसाइड करते हैं कि आपको कितना खरीदता है, खरीदना है। जैसे आलू खरीदना है तो वो बोलते हैं ना कि कैसे रुपए की किलो दे रहे हैं आलू, है ना, तो वो बोलता है दस रुपये किलो आलू दे रहे हैं, तब आप डिसाइड करते हैं हाँ ठीक है तो दो किलो दे दीजिए। बिस्किट खरीदने गए, कुछ भी खरीदने गए, पेन खरीदने गए तो कहे ये पेन कितना में दे रहा है, तो पाँच रुपया में, ठीक है दस पेन दे दीजिए, ऐसा होता है ना। तो ये बोल रहा है, वही बोल रहा है कि बचा हुआ चावल को ये जो पाँच किलो उसको किस किस भाव में बेचें, यानी एक यूनिट का निकालना है, एक किलो का निकालना है, तो एक किलो का निकाल लेंगे। हम जानते हैं कि चूँकि पाँच किलो चावल का विक्रय मूल्य, बहुत बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन अब आ रहा है, सारा बढ़िया ही क्वेश्चन, मतलब अलग टाइप अब आ रहा है, एक ही टाइप का क्वेश्चन हम बताते चले गए बहुत सारा क्वेश्चन, अब अलग टाइप का आ रहा है, ठीक है। हर एक टाइप को हम टच करेंगे। तो पाँच के जी चावल का विक्रय मूल्य दो सौ पचहत्तर रुपया, तो भा, किस भाव से बोला है बेचने, भाव पूछ रहा है, ठीक है। तो एक किलो का हमको निकालना होगा, तो एक किलो का विक्रय मूल्य कम ही होगा, तो कम में हम क्या करते हैं, बटा करते हैं, पाँच से काट देंगे, पाँच पचपन बार में तो हो जाएगा पच पचपन रुपया, यानी कि एक किलो चावल को पचपन रुपया के भाव से बेचेगा तब जाके दस परसेंट का प्रॉफिट हो जाएगा। तो ये हो गया आंसर सी नंबर। क्यों बोला है ना पचपन रुपया प्रति किलोग्राम, है ना, ये हो गया आंसर। उम्मीद करते हैं आप समझ गए होंगे। अगर नहीं समझे तो आप नोट डाउन कर लीजिए इस क्वेश्चन को और बाद में हमसे पूछ लीजिए ये, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। ये रहा ये क्वेश्चन, क्या बोल रहा है, कह रहा है एक व्यक्ति ने एक स्कूटर सैंतालीस हजार रुपया में खरीदी, ठीक है, सैंतालीस हजार रुपया में खरीदी तथा उस पर तीन हजार रुपया मरम्मत में लगाए, ठीक है, खरीदा उसके बाद तीन हज़ार रुपया मरम्मत किया, रिपेयर किया, कुछ खराब उराब हो गया हुआ। उसके बाद उसने इसे बावन हज़ार रुपया में बेच दिया, तो उसको कितने प्रतिशत लाभ हुआ हुआ या हानि हुई, ठीक है, ये पूछ रहा है। तो लाभ या हानि हुआ, ये तो आप कैलकुलेट करके निकालिएगा कितना लाभ हुआ या हानि हुआ, तो इसको आपको बनाना है, ये क्वेश्चन हम नहीं बताएंगे। आगे, एक व्यक्ति ने बीस रुपया प्रति दर्जन की दर से अंडे खरीदा, बीस रुपया प्रति दर्जन की दर से अंडा खरीदा एक व्यक्ति। देखिए दर, दर बता दिया है, क्या बताया, बीस रुपया प्रति दर्जन, प्रति दर्जन मतलब एक दर्जन का दाम बीस रुपया, ठीक है, इतना दर से खरीदा, ठीक है, एवं दो रुपया प्रति अंडा बेचा, प्रति अंडा बेचा, ध्यान रखिएगा यहाँ पर दर्जन था, यहाँ अंडा है, ध्यान रखिएगा। तो बेचा वो दो रुपया प्रति अंडा, तो सौदा में प्रतिशत लाभ क्या है, डायरेक्ट लाभ बोल दिया, यानी कि लाभ हुआ होगा तब ना बोल रहा है कि लाभ हुआ क्या है। तो चलिए निकालते हैं, नहीं इसको भी आपको बनाना है, ये हम नहीं बताएंगे, ये क्वेश्चन आपको बनाना है। आगे एक व्यक्ति ना, अच्छा एक चीज़ और, जो क्वेश्चन हम नहीं बनाते हैं वो क्वेश्चन आपको बनाना है और हमसे वो हमको आप भेज दिया कीजिए, ठीक है। मेरा व्हाट्सएप नंबर आपके पास होगा, आप हमको भेज दिया कीजिए। जो भी क्वेश्चन हम यहाँ पे आपको बनाने के लिए छोड़ दिए हैं वो आप बना के हमको भेज दिया कीजिए, ठीक है।
चलिए, ताकि हम चेक करें आगे। एक व्यक्ति ने एक अलमारी 850 रुपया में खरीदा तथा उसे माल भाड़ा के रूप में 25 रुपया और देने पड़े। ठीक है ना, समझ में आ रहा है? एक अलमारी खरीदा, अलमारी खरीदा कितना में? 850 रुपया में। फिर क्या करा, उसे माल भाड़ा के रूप में 25 रुपया और देने पड़े। माल भाड़ा मतलब अलमारी खरीदा होगा तो कोई ठेला गाड़ी पे या कुछ पे वो घर पे लाया होगा, हाथ पे तो लेके नहीं आएगा, तो लेके आया ना तो वो ठेला वाला को 25 रुपया उसको देना पड़ा। अब यदि वह उस अलमारी को 910 रुपया में बेच देता है तो लाभ या हानि प्रतिशत क्या, क्या होगा, इसको भी आपको बनाना है। एकदम बहुत सिंपल क्वेश्चन है। आगे बढ़ते हैं, क्या कह रहा है, एक व्यापारी ने 100 अंडे 45 पैसे प्रति अंडे की दर से खरीदा, प्रति अंडे की दर से खरीदा। एक चीज़ और भी, जब भी हम क्वेश्चन यहाँ बताते हैं तो मेरे बना, मान लीजिए कि अभी हम जो जो क्वेश्चन नहीं बनाते हैं हम वो आपकी, आपको बनाने के लिए जो छोड़ देते हैं वो तो आपको बनाना ही है और वो हमको भेज देना है। और जो क्वेश्चन हम बनाने वाले हैं वो क्वेश्चन पहले आप क्या कीजिए कि वीडियो को पॉज कर दीजिए, पॉज करने के बाद उसके बाद खुद से बनाइए। खुद से जब बन, बने के जो आया पहले खुद ट्राई कीजिए, उसके बाद, उसके बाद मेरा देखिए। ठीक है, आगे देखते हैं। एक व्यापारी ने 100 अंडे 45 पैसे प्रति अंडा की दर से खरीदा, यानी कि एक अंडा को 45 पैसा में खरीदा। पैसा बोल रहा है, ध्यान रखिएगा ये रुपया नहीं है, पैसा है। उसमें 10 अंडे खराब निकल गए। खरीदा था बेचारा, घर खरीद के लाया, उसके बाद 10 अंडा उसको खराब निकल गया, ठीक है, लॉस हो गया। शेष अंडे उसने 50 पैसे प्रति अंडे की दर से बेच दिया। शेष अंडा यानी बचा हुआ अंडा, 10 अंडा खराब हुआ तो यानी 90 अंडा बेचा होगा, तो बेच दिए, तो उसे कितना प्रतिशत लाभ हुआ, इसको भी आपको बनाना है। आगे कह रहा है राम ने 1 रुपया में 6 संतरे खरीदा। अब कह रहा है 20% लाभ के लिए, ये देखिएगा यहाँ पे ये 20% है, ये ना कि 120%, ये पूर्ण विराम है इसलिए इसको नहीं करिएगा, वो 20 है। ठीक है, तो कह रहा है कि राम ने 1 रुपया में 6 संतरा खरीदा, 1 रुपया में कितना संतरा खरीदा है, 6 संतरा। अब, अब कहता है 20% लाभ के लिए 1 रुपया में कितने संतरे बेचे जाएंगे, तो बोल रहा है उसको 20% का लाभ कमाना है, यानी कि 120% में कमाए बेचेगा तभी ना 20% का लाभ होगा। जैसे देखिए तो इसको कैसे बनाएंगे? कह रहा है ये, ये क्वेश्चन कह रहा है कि एक रुपये हम कितना संतरा बेचे तो बीस प्रतिशत का लाभ हो, यानी कि टोटल उसको एक सौ बीस प्रतिशत में बेचना होगा तभी ना बीस प्रतिशत का लाभ होगा। तो पहले देख, देखते हैं हमारे पास कंप्लीट इन्फॉर्मेशन क्या है। हंड्रेड परसेंट बराबर एक रुपया, ठीक है, हंड्रेड परसेंट बराबर एक रुपया, क्योंकि एक ही रुपया ना उसका गया था खरीदने के टाइम में, एक ही रुपया गया था ना, तो जितना रुपया जाता है वही ना होता है क्रय मूल्य यानी सीपी। तो हंड्रेड परसेंट बराबर एक रुपया, तो वो कह रहा है बीस प्रतिशत हमको लाभ कमाना है। तो पहले देख लेते हैं एक सौ बीस प्रतिशत मतलब सौ से बीस सौ परसेंट से बीस प्रतिशत ज़्यादा, यानी कि एक सौ बीस प्रतिशत। तो एक सौ बीस प्रतिशत का क्या वैल्यू है पहले ये निकालते हैं। Hundred percent into one twenty percent, percent percent cut गया, ये ज़ीरो ये ज़ीरो कट गया, ठीक है। अब गया बारह बटे दस है, बारह बटे दस है तो इसको डेसिमल में बदल देते हैं वन पॉइंट टू, क्योंकि नीचे दस अगर बचा हुआ है तो डेसिमल हम आराम से बदल सकते हैं। वन पॉइंट टू, अब बताए थे जब रुपया पैसा की बात रहे तो अपने मन से एक जीरो दे दीजिए, यानी एक रुपया बीस पैसा ये कहलाएगा, ठीक है, इतना रुपया। यानी कि जो छः संतरा वो एक रुपया में खरीदा था, वही छः संतरा एक रुपया बीस पैसा में बेचेगा ना तो एक सौ बीस पर, यानी कि बीस परसेंट का प्रॉफिट होगा। एक सौ बीस परसेंट के बराबर हुआ ना, ये ये एक रुपया बीस पैसा हो गया एक, एक सौ बीस परसेंट के बराबर। लेकिन इससे ये पता चलता है कि बीस परसेंट का प्रॉफिट हुआ है कि नहीं। लेकिन यहाँ बोल रहा है कि एक रुपया में कितना संतरा बेचेगा, ये भाई भाव में बोल रहा है। तो हमारे पास कंप्लीट इन्फॉर्मेशन ये आ गया कि वन पॉइंट टू ज़ीरो रुपया में, रुपया का, रुपया में एक संतरा, एक सॉरी सॉरी छः संतरा ने खरीदा था, छः संतरा, छः संतरा बेचता है, ये कंप्लीट इन्फॉर्मेशन है। लेकिन पूछा है एक रुपया में, तो एक रुपया में भाई कम होगा, तो छः बटे one point two zero decimal उड़ेगा तो ऊपर हो जाएगा सौ, ज़ीरो ज़ीरो कट जाएगा, ये छः से कट जाएगा दो बार में, ठीक है, दो से कट जाएगा ये पाँच बार में, यानी कि पाँच संतरा, ठीक है। एक रुपया में पाँच संतरा बेचेगा तो उसको बीस प्रतिशत का प्रॉफिट होगा। ये हो गया हमारा आंसर, ठीक है, पाँच संतरा, ये आंसर हो गया। ध्यान रखिएगा। उम्मीद करते हैं आप समझ रहे होंगे। अगर आप नहीं समझ रहे हैं तो आप हमसे पूछिए, सवाल कीजिए। चलिए आगे, आगे क्या है, आगे देखिए कह रहा है सोलह वस्तुएँ उतनी ही कीमत पर बेची जाती है जितनी कीमत पर बीस वस्तुएँ खरीदी गई थी। ठीक है, तो प्रतिशत लाभ बताएँ। समझ में आया? जैसे बोला है कि बीस गो बीस वस्तु खरीदने में जितना रुपया हम हम खर्च किए थे ना, उतना रुपया हम सोलह वस्तु में ले आए, यानी हम फायदा हो गया ना, कितना वस्तु का फायदा हो गया, यानी उतना वस्तु हम सोलह सोलह मतलब उतना रुपया सोलह वस्तु सोलह वस्तु को उतना रुपया हम बेच दिए, यानी कि हमको चार वस्तु क्या हो गया, फायदा हो गया, चार वस्तु का फायदा हो गया। यहाँ देखिए रुपया रुपया यहाँ पे कहीं नहीं दर्शाया गया, तो वस्तुएँ पर हम खेलते हैं, तो हमको चार वस्तु फायदा होगा कि नहीं। मान लीजिए बीस वस्तु खरीदा था, हाँ, तो जि, जितना रुपया वो ए, मतलब दिया था उतना रुपया वसूल लिया वो सोलह वस्तु में, चार चार वस्तु तो उसका घर में रह गया है कि नहीं, चार वस्तु तो वो अपने खुद खाएगा, जो भी खाने वाला चीज़ हो कुछ भी हो, चार वस्तु का एंजॉयमेंट वो खुद लेगा, बेचना होगा तो वो बेचेगा, लेकिन चार वस्तु का तो फ़ायदा हो गया है कि नहीं। अच्छा, उसके बाद पूछ आपको बोले थे कि प्रतिशत पूछेगा ना तो कुछ भी डेटा ले सकते हैं, तो इसी को डेटा मान लिए, यही डेटा पे हम खेल लिए। क्या है भाई, चार वस्तु का फ़ायदा हो गया तो चार गुना सौ बटे क्या हो जाएगा, आ, हमारा हो जाएगा, नीचे में चल जाएगा, तो चार वस्तु का उसको फ़ायदा हो गया, यानी कि ज़्यादा हो गया, चार वस्तु उसके पास ज़्यादा हो गया, तो किससे फ़ायदा हो गया, इसी इसी में से ना फ़ायदा हुआ, क्योंकि इसी से ना चार वस्तु एक्स्ट्रा उसको मिल गया, मतलब सोलह बेचा तो चार वस्तु ज़्यादा उसको पास हो गया है ना। तो नीचे आ जाएगा सोलह, चार चौक सोलह, चार से ये पच्चीस बार में, तो ये आएगा ट्वेंटी फाइव परसेंट, ये नंबर हो गया आंसर। ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। एक चीज़ और आपको गौर करवाते हैं, अगर कहीं पे रुपया नहीं लिखा हुआ ना, ऐसा क्वेश्चन, ऐसा दो तीन क्वेश्चन आपको बताएं, उसमें रुपया कहीं का जिक्र ही कहीं नहीं है, सिर्फ वस्तु दिया हुआ है। ठीक है, तो हम क्या किए, इसी में से हम घटाए चार लिख दिए, तो नीचे लिखने में क्या आप डिसाइड कीजिए, सीधा बात जानिए, अगर रुपया का चर्चा नहीं है क्वेश्चन में, ऐसा, ऐसा इस तरह का क्वेश्चन रहे, हाँ, वस्तु का वस्तु, वस्तु का वस्तु के साथ ही तुलना करके बता रहा है, तो वैसा कंडीशन में जो बेचा गया वस्तु है ना वही नीचे जाता है। ऐसे तो हम बताए थे कि सीपी नीचे जाता है, लेकिन ध्यान रखिए बेचा गया जो वस्तु है वही नीचे जाएगा। ठीक है, तो चलिए आगे शुरू करते हैं।
घबराने की ज़रूरत नहीं है, ये बार बार प्रैक्टिस करने की चीज़ है, तभी आपको समझ में आएगा, ठीक है। बार बार आपको बनाना है, प्रैक्टिस करना है। आप जब भी बनाएं, रिवाइज करें तो सबको ही रिवाइज करने की ज़रूरत नहीं, सारा क्वेश्चन रिवाइज करने, कोई पांच क्वेश्चन जहाँ तहाँ से उठा लेना है, कोई जहाँ तहाँ से कोई भी पांच क्वेश्चन अपने मन से बना लेना है, पांच से ज़्यादा नहीं, क्योंकि टाइम उसमें क्या होगा कि आप फिर से उसी में टाइम देते रह जाइएगा तो नया कब पढ़िएगा। तो इसका तरीका यही है कि अपने मन से रोज़ाना पिछला जितना भी पढ़ा, परसेंटेज और प्रॉफिट एंड लॉस, टोटल दस क्वेश्चन बनाइए। तो मान लीजिए कि अभी आपका मुख्य रूप से दो को दो चैप्टर ख़त्म हुआ है, प्रॉफिट एंड लॉस और परसेंटेज, उसके पहले वाला जो भी पढ़ा है उसको तो वो आपको पता होगा, ठीक है, उसमें आप गलत माहिर हो गए। ये जो चैप्टर है ये थोड़ा सा बड़ों वाली चैप्टर है, तो आप क्या करें, आप खुद बांट लेना है। कैसे, अभी दो चैप्टर है तो पांच क्वेश्चन परसेंटेज का कोई भी उठा आप ले लीजिए और पांच क्वेश्चन प्रॉफिट एंड लॉस का ले लीजिए, ठीक है। तो दोनों को पांच क्वेश्चन आप बनाइए रोज़ाना, इसी तरह से कीजिए। कभी भी आप पांच क्वेश्चन उठाइए बनाइए, तो यानी कि दस क्वेश्चन रोज़ बनाइए, ठीक है। तो इसी तरह से बनाते रहिएगा तो आपका रिवीजन भी होते जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। कह रहा है कि 25 खिलौना का विक्रय मूल्य 20 खिलौना के क्रय मूल्य के बराबर है। यहाँ भी देखिए रुपया का चर्चा नहीं है, खिलौना का खिलौना के साथ कंपेयर कर दिया है, ठीक है। तो नीचे कौन जाएगा, जो बेचा गया है, यानी कि 25 खिलौना का विक्रय मूल्य, यानी कि 25 खिलौना ये है, ठीक है, ये ये नीचे जाएगा। तो 20 खिलौने के विक्रय क्रय मूल्य के बराबर है। तो यहाँ देखिए खिलौना पे किया गया है, तो 25 खिलौना का विक्रय मूल्य यानी 25 खिलौना जितना में बेचता है ना, वो 20 खिलौना के क्रय मूल्य के बराबर। यानी कि आप क्या किए, 20 खिलौना में जितना रुपया आया था आपको, आप बेचे 25 खिलौना बेचे ना तब जाके उतना रुपया, तो आप लॉस में चले गए ना। क्यों? क्योंकि आप ज़्यादा खिलौना बेच के, ज़्यादा खिलौना बेच के इतना पैसा कमाए हैं, उससे कम ही रुप खिलौना बेचते, अगर मान लीजिए चौदह खिलौना ही बेच के आप इतना रुपया ले आते तब ना आपको प्रॉफिट होता। लेकिन आप क्या किए, ज़्यादा खिलौना बेचे, उसके बाद आपको उतना आया जितना आप खरीदे थे, तो आपको लॉस हो गया। तो कितना खिलौना का लॉस हो गया, हम्म? कितना खिलौना का लॉस हो गया, पाँच खिलौना का लॉस हो गया, ठीक है। तो गुना सौ, और नीचे आपको बताए थे बेचा गया जो रहता है वो लिखा लिखना है पच्चीस, ऐसा क्वेश्चन में, ठीक है। जहाँ पे रुपया का कोई भी चर्चा नहीं है, यहाँ वो इस तरह का क्वेश्चन रहता है कि इतना वस्तु इतना के बराबर जो रहेगा, इस तरह का क्वेश्चन, ठीक है। तो उसमें जो बेचा गया जो रहता है ना वस्तु, वही नीचे जाता है। तो पाँच पचे पच्चीस, पाँच से ये बीस बार में तो हो गया ट्वेंटी परसेंट, ठीक है, ट्वेंटी परसेंट। तो हमारा आंसर हो गया सी। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे कह रहा है राकेश पेन की कीमत में चालीस प्रतिशत की वृद्धि कर देता है। राकेश क्या करता है, उसके पास कोई पेन था, उसमें वो ना दाम उसका बढ़ा दिया, बेचता होगा, बढ़ा दिया। कितना बढ़ा दिया? चालीस प्रतिशत बढ़ा दिया, यानी कि जितना भी उस पेन का दाम था उसमें से चालीस प्रतिशत वो बढ़ा दिया, जिससे पेन की खपत में चालीस प्रतिशत की कमी हो जाती है। पेन की खपत, अब भाई खपत मतलब, मतलब पेन की खपत में मतलब वो उसको अब कोई खरीद नहीं रहा है, बहुत कम ही लोग खरीद रहा है, हाँ, इसीलिए खपत में कमी हो गया। खपत मतलब उसको लोग खरीद ही नहीं रहा है, कम हो गया। जैसे पहले कम दाम था तो बिकता था, अब भाई वो क्या कर दिया, वो दाम को बढ़ा दिया। तो दाम को बढ़ा दिया तो क्या हुआ कि लोग जो है ना वो कलम खरीदना खरीद ही नहीं रहा था, कम कोई कोई लोग ही खरीदता था, तो यानी कि कस्टमर घट गया उसका, है कि नहीं, उसका ग्राहक घट गया ना। तो कितना घटा? चालीस प्रतिशत घटा। ग्राहक घटने का मतलब है कलम घट गया, क्योंकि जितना ग्राहक उतना कलम तो कम कम से एटलीस्ट लेता ही ना, एक ग्राहक एक कलम तो एटलीस्ट लेता ही ना। तो कहने का मतलब क्या है कि चालीस प्रतिशत क्या हो गया, कम हो। मान लीजिए कि चालीस प्रतिशत खपत क्या हो गया, कम हो गया। कहने का मतलब ये हो गया कि पहले जब जितना दाम था ना, तो मान लीजिए कि पहले जितना भी दाम था, तो मान लीजिए कि उतना दाम था ना पहले, तो एक दिन में सौ कलम बेच लेता था। एक दिन में कितना कलम बेच लेता था? एक सौ कलम बेच लेता था। लेकिन अब क्या कर दिया, दाम बढ़ा दिया। दाम बढ़ाया ना तो उसका खपत कम हो गया। कितना? तो मान लेते हैं कि चालीस कलम कम हो गया। मतलब रोज़ाना जब सौ, रोज़ाना सौ कलम बिकता था, तो अब क्या हो गया, रोज़ाना सौ कलम नहीं होता है, मतलब चालीस कलम घट गया, यानी कि रोज़ाना साठ ही कलम बिकता है अब। ठीक है, आगे तो उसकी आय में प्रतिशत कमी या वृद्धि क्या होती है, ये पूछा है। उसकी आय में, आय मतलब अब वो कितना कमाता है, ठीक है, मतलब आय मतलब आय मतलब कितना कमाता है, तो वो आय में कितना कमाता है ये नहीं पूछ रहा है, ठीक है, ये पूछ रहा है कि आय जो था उसमें कमी या वृद्धि क्या होती है। अब अब बनाएँगे तब पता चलेगा ना कि कमी हुआ या वृद्धि हुआ, ठीक है। तो जितना भी कमी होगा उसका प्रतिशत निकाल देना है, या फिर मान लीजिए कि कम करने से मतलब दाम बढ़ाने से उसको ज़्यादा अब पैसा आया पहले से, तो वृद्धि हो गया, हाँ वृद्धि हो गया तो फिर वृद्धि का प्रतिशत निकाल देंगे, ठीक है। ये बनाने के बाद पता चलेगा। क्वेश्चन समझ गए? चलिए इसको बनाते हैं।
तो चालीस प्रतिशत क्या किया, दाम बढ़ा दिया पेन का, पेन का दाम चालीस प्रतिशत बढ़ा दिया। तो मान लीजिए उसी पे खेलते हैं, मान लीजिए चालीस प्रतिशत का पहले इसका निकालते हैं ये फ्रैक्शन वैल्यू, तो चालीस प्रतिशत का फ्रैक्शन वैल्यू क्या हो जाएगा, यानी कि सौ से भाग दे देंगे तो चालीस बटे सौ हो जाएगा कि नहीं। चालीस बटे सौ का मतलब है बीस कहाँ से दोनों ऊपर नीचे काट देते हैं, बीस से ऊपर नीचे काटते हैं तो बीस दूनी चालीस और बीस पच्चीस सौ होगा कि नहीं, समझ रहे होंगे आप। आप देखिएगा चालीस परसेंट का आप फ्रैक्शन वैल्यू निकालिएगा तो पता चलेगा दो बटे पाँच आया, आएगा कि नहीं। फ्रैक्शन निकालने के लिए क्या करते हैं, नीचे से सौ से भाग देते हैं कि नहीं, जीरो जीरो कट गया, ऐसे भी कर सकते हैं, या फिर आप बीस से डायरेक्ट बीस दूनी चालीस, बीस पच्चीस सौ, तो दो बटे पाँच आ गया, है कि नहीं। तो चालीस परसेंट का वैल्यू है दो बटे पाँच। अब देखिए कह रहा है ना, प्रतिशत पूछ रहा है ना, प्रतिशत पूछ रहा है इसलिए हम कुछ भी मान लेते हैं, हम यही वाला मान के बना देंगे जो है ना उसी पे मान लेते हैं कि पहले पाँच था, ठीक है, पहले पहले कितना था, पहले था पाँच रुपया मान लीजिए, ठीक है, रुपया नहीं लिखेंगे, क्यों, क्योंकि पता नहीं है ना, पहले पाँच था, ठीक है, ये इसको रुपयो लिख लें कोई बात नहीं है, मान लेते हैं, ठीक है, हम मान लिए रुपया। तो अब क्या है, अब कितना हो जाएगा, मान लीजिए चालीस परसेंट बढ़ा दिया तो अब उसका पेन का कीमत कितना हो जाएगा, पहले पाँच रुपया था, अब अब क्योंकि चालीस परसेंट बढ़ा दिया तो कितना हो जाएगा, तो सात रुपया हो जाएगा। अब आपको लग रहा होगा कि सात रुपया कैसे हो गया, देखिए कैसे, हम आपको बताए थे ना पाँच का चालीस प्रतिशत कितना होगा, ऊपर वाला होगा कि नहीं, तो चालीस प्रतिशत ही तो बढ़ाया, चालीस प्रतिशत यानी कि दो बढ़ाया, पाँच का चालीस प्रतिशत दो यानी दो बढ़ाया, तो दो बढ़ाया तो हम जानते हैं कि यहाँ पे अभी हम माने कि पहले था पाँच तो दो बढ़ा दिया तो हो जाएगा सात रुपये, यानी कि अब कलम का कीमत रख दिया सात रुपया, ठीक है। ये तो कलम का कीमत हो गया। अब कह रहा है कि खपत यानी कि बिकता है कितना, कह रहा है खपत में चालीस प्रतिशत की कमी होगी, यानी कि अब फिर से यहाँ लेते हैं दूसरा, अब लेते हैं दूसरा चालीस प्रतिशत हम लेते हैं, ठीक है, चालीस प्रतिशत बराबर दो बटे पाँच, इसका भी हुआ फ्रैक्शन वैल्यू। तो फिर हम इसका वैसे ही निकालते हैं खपत, इधर वाला हो गया मूल्य, इधर जो भी निकाले वो मूल्य है, मूल्य, ठीक है, और इधर निकाल रहे हैं खपत, ध्यान रखिएगा, खपत। तो पहले, पहले खपत कितना था, मान लेते हैं पाँच, नीचे वाला, यानी कि पाँच को कलम पहले बिकता था। अब क्योंकि दाम बढ़ाया ना तो चालीस प्रतिशत कलम चालीस प्रतिशत कम हो गया उसका खपत। तो अब कितना है भाई, चालीस प्रतिशत कम हो गया, यानी पाँच का चालीस प्रतिशत यानी दो कम हो गया, दो कम यानी अब तीन ही कलम बिकता है। पहले पाँच कलम बिकता था, अब तीन ही कलम बिकता है, ठीक है। क्यों तीन कलम अब बिकता है? क्योंकि दाम बढ़ा दिया तुम, दाम बढ़ाया तो लोग अब भड़क गए, नहीं आ रहा है। तो वही पूछ रहा है कि आय में कितने प्रतिशत की कमी हुई। तो आय में तो देखिए, तो पाँच रुपया में पहले एक कलम देता था तो उसको कितना बिकता था, पाँच कलम बिकता था। पाँच कलम बिकता होगा कि नहीं? पहले एक, एक, एक कलम पाँच रुपया में अगर वो बेचता था और तो पाँच कलम एक दिन में बिक जाता था उसको, तो सोचिए एक दिन में उसको कितना रुपया आया होगा, हैं? तो पहले आय उसको कितना आता होगा, तो पहले आय, पहले का आय बराबर, पहले का आय बराबर, इतना लिख लिख के आपको समझा रहे हैं, लिखने की इतना ज़रूरत नहीं है। पहले का आय कितना हो गया, तो देखिए एक कलम का दाम पाँच रुपया है तो पाँच कलम बिक जाता था ना उसका पहले, तो, तो पाँच कलम का दाम कितना हो गया, पच्चीस रुपया, ज़्यादा हो जाएगा। एक कलम का दाम पाँच रुपया तो पाँच कलम का दाम ज़्यादा, यानी कि पच्चीस पच्चीस रुपया, यानी कि पहले पच्चीस रुपया एक दिन में आता था उसको, ठीक है। लेकिन अब क्या है, यानी कि अब का आय, अब, अब के, अब का आय के जगह पे हम अच्छा से लिखना होगा तो उसको लिखेंगे वर्तमान आय। वर्तमान मतलब प्रेजेंट, अभी का वर्तमान आय बराबर, ठीक है, वर्तमान आय। अब क्या है, वर्तमान आय कितना हुआ, देखिए यहाँ पे एक कलम का दाम अब हो गया सात रुपया। तो जैसे वो एक कलम का दाम सात रुपया किया ना, तो एक दिन में अब तीन गो कलम बिकता है, ठीक है, यानी खपत कम हो गया। पहले पाँच कलम बिकता था, अब तीन ही कलम बिकता है। तो यानी कि एक दिन में कितना रुपया वो कमाता है, तो देखिए एक रुपये, एक कलम का दाम सात रुपया है तो तीन कलम का दाम ज़्यादा होगा, तो सत्या इक्कीस रुपया, यानी कि अब वो इक्कीस रुपया कमाता है। अब देखिए आय किसको कहते हैं, जितना कम आया उसी को आय कहते हैं। तो पहले पच्चीस रुपया आय था, अब इक्कीस रुपया आय है, यानी आय घट गया, यानी लॉस हो गया उसको, कमी हो गया, हाँ आय में कमी हो गया। वही पूछ रहा है यहाँ पे तो उसकी आय में प्रतिशत कमी या वृद्धि क्या है? आय में प्रतिशत कमी या वृद्धि, तो आय में तो कमी हो गया, उसका कमी हुआ ना, कितना कमी हुआ पहले वो निकालेंगे। पहले जितना कमी हुआ वो निकल जाएगा तो प्रतिशत तो अपने आप निकल जाएगा। तो भाई पहले पच्चीस था, अब इक्कीस हो गया तो चार रुपया कम हो गया, ठीक है। अब इसी का प्रतिशत पूछ रहा है, जितना कमी हुआ ना, कमी कितना हुआ चार रुपया, तो इसी का प्रतिशत पूछ रहा है, तो प्रतिशत निकाल लेंगे। तो प्रतिशत कमी बराबर चार गुना सौ, अब नीचे कौन लिखाएगा, तो अब बताए थे कमी, तो कमी है तो सवाल कीजिए किससे कम, किससे कमी हुआ, इससे कमी हुआ, इससे कम हो गया, तो जिससे कम हुआ वो नीचे लिखा जाएगा। तो सीधे काट देते हैं पच्चीस चौक सौ, तो चार चौक सोलह रुपया, सोलह रुपया कहते हैं, प्रतिशत ना, प्रतिशत में बदले ना, सौ से गुना कर दिए प्रतिशत में बदले, सोलह प्रतिशत, ठीक है। यानी सोलह प्रतिशत क्या हो गया, कमी हो गया उसको, ठीक है, कमी ही निकाले ना, सोलह प्रतिशत का उसको कमी हो गया, यही हो गया आंसर। देखते हैं क्या होगा। आप जब भी क्वेश्चन एग्जाम दें तो हमेशा याद रखिए सिर्फ एक ही क्वेश्चन को टिक नहीं मार देना, एक मतलब एक ही ऑप्शन को देखे और टिक मार दिए, ऐसा नहीं करना है। आप देखिए कि सोलह प्रतिशत वृद्धि यहाँ लिखा हुआ है, लेकिन आपको तो कमी आया था यहाँ पे, आपको तो कमी आया था, है कि नहीं, आपको तो कमी आया था यहाँ पे, तो वृद्धि वहाँ लिखा हुआ था, यानी वृद्धि वाला तो आंसर नहीं है भाई। तो देखते हैं क्या पता सोलह प्रतिशत कमी वाला भी ऑप्शन होगा। तो देखते हैं यहाँ, यहाँ है सोलह प्रतिशत वृद्धि, तो यहाँ है सोलह प्रतिशत कमी, यानी इस दोनों में से ये आंसर सही होगा, है कि नहीं। तो आपको चारों ऑप्शन देखना है। लोग, स्टूडेंट लोग यही गलती करते हैं, सही से बना भी लेते हैं तो गलती कर देते हैं। क्यों? क्योंकि वो चारों ऑप्शन देखते नहीं। कितना भी आप सही बना लीजिए, लेकिन आप एक बार चारों ऑप्शन देख लीजिए, ठीक है। चारों ऑप्शन देखना है, ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, बहुत ज़रूरी है ये चीज़। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे देखते हैं क्या कह रहा है। एक रुपया में दस आम बेचने पर पचास प्रतिशत का लाभ होता है, तो बताएँ कि एक रुपया में कितने आम खरीदे गए थे। यानी कि हंड्रेड परसेंट का वैल्यू पूछ रहा है। नहीं नहीं नहीं, हंड्रेड मतलब हाँ वही कितना आम खरीदा गया था ये पूछ रहा है, ठीक है। ये नहीं पूछ रहा है कि कितना रुपया, कितना आम खरीदा था एक रुपया में, तो आराम से निकाल लेंगे। एक रुपया में दस आम वो बेचा तो पचास प्रतिशत का लाभ हुआ ना, यानी कि उसको पचास प्रतिशत का लाभ होने का मतलब है कि डेढ़ सौ प्रतिशत में वो बेचा होगा, है कि नहीं। डेढ़ सौ प्रतिशत बेचने का मतलब सौ प्रतिशत हो गया जितना खरीदा, उसमें से पचास प्रतिशत ज़्यादा बेच दिया, तभी तो प्रॉफिट हुआ ना पचास प्रतिशत का। यानी कि टोटल एक सौ पचास प्रतिशत में बेचा था। विक्रय मूल्य का जो यहाँ पर परसेंटेज है वो एक सौ पचास प्रतिशत है। याद रखिएगा ये जो एक सौ पचास प्रतिशत है वो विक्रय मूल्य का परसेंटेज है, ना कि प्रॉफिट का परसेंटेज है। तो एक सौ पचास प्रतिशत का जो वैल्यू है वो क्या है, एक रुपया, ठीक है, एक रुपया, क्योंकि एक के रुपया हमने बेचा दस आम, एक रुपया। अब हंड्रेड परसेंट का वैल्यू निकाल देते हैं, तो हंड्रेड परसेंट का वैल्यू एक बटे डेढ़ सौ percent into hundred percent, percent percent cut जाएगा, ज़ीरो ज़ीरो कट जाएगा, और नीचे पंद्रह है तो काट दीजिए, और भी पाँच से काटिए, पाँच दूनी दस, पाँच या पंद्रह, तो ये हो जाएगा दो बटे तीन रुपया, ठीक है। इसको आप डेसिमल में नहीं बदलिए, ये याद रखिए कि ऊपर दो रहता है और नीचे तीन रहेगा, तो कभी भी पूरा पूरा नहीं डेसिमल निकलेगा। डेसिमल आप निकलना भी चाहिएगा तो निकलते चला जाएगा, लेकिन अंत ही नहीं होगा। तो अभी आप इतना ही रहने दीजिए, आगे देखिए अपने आप सॉल्व होगा। तो तीन बटे दो रुपया में दस आम यानी वो खरीदा होगा, दस ही आम ना बेचा, तो दस ही आम खरीदा था वो, ठीक है। तो वो खरीदा था तीन बटे दो रुपया में, दो बटे तीन रुपया में दस आम खरीदा, ठीक है। तो बोल रहा है एक रुपया में कितना आम खरीदा था, ये पूछ रहा है ना, यहाँ बोल रहा है ना एक रुपया में कितना आम आम खरीदे थे। तो जो पूछता है वो लास्ट में करते हैं, आम पूछा था तो आम को लास्ट में कर दिए, तो हम लिखेंगे एक रुपया में, चूँकि आप देना चाहें तो दे सकते हैं, सिखाने के लिए बताएँ, लेकिन आप कंपटीशन है तो उतना चूँकि लिखने का आ, में टाइम वेस्ट नहीं करिए। ये जानकारी के लिए था, जानकारी आपको मिल ही गई है। तो दस बटे दो बटे तीन होगा ना, आपको बताए थे जब बट्टा वाला रहे ना इस कंडीशन में, इसको आप भागा में के रूप में लिख दीजिए, तब आपको क्या होगा, सही से आपको बना लीजिएगा।
भागा लिखिए, यानी कि दस भागा बटे मतलब भाग होता है ना, तो लिखिए दस भागा दो बटे तीन। अब इसको हम क्या करेंगे, दस गुना इसको पलट देंगे, दो से काट देंगे पाँच बार में, पंतिया पंद्रह आम, यानी कि एक रुपया में पंद्रह आम वो खरीदा था। ये हो गया आंसर बी। चलिए आगे चलते हैं, आगे क्या है, कह रहा है दस वस्तुओं के विक्रय मूल्य ग्यारह वस्तुओं के क्रय मूल्य के बराबर, यहाँ भी वही बात है, इसको आप बनाइएगा तो लाभ प्रतिशत क्या होगा ये निकालना है। वस्तु का वस्तु से तुलना है, नीचे हमेशा जो विक्रय मूल्य है मतलब जो बेचा गया वस्तु है वो नीचे लिखाता है, ठीक है, तो ये नीचे लिखाएगा, ठीक है। आगे आगे देखते हैं, इसको आपको बनाना है। अब और जो जो हम आपको बनाने के लिए छोड़ दिए हैं वो बना के हमको भेजना है। आगे एक रुपया में पंद्रह नारंगी की दर से बेचने पर बीस प्रतिशत का घाटा होता है। बोल रहा है कि, कि वो ना एक रुपया में पंद्रह नारंगी जब बेचता है ना तो बीस प्रतिशत का घाटा हो, होता है, ठीक है। यहाँ होगा है लिखा है, होता है लिखा जाएगा, गलत मिस्टेक हो गया। तो एक रुपया में पंद्रह नारंगी की दर से बेचता है तो बीस प्रतिशत का उसको क्या हो जाता है, लॉस हो जाता है। तो बताएँ कि एक रुपया में कितनी नारंगियाँ खरीदी गई थी, ठीक है। तो देखिए एक रुपया में आ, जो है बेचता है, एक रुपया में पंद्रह नारंगी बेचता है, यानी ये जो तो उसको क्या करता है <clears throat> बेचता है, जैसे एक रुपया में पंद्रह नारंगी तो बीस प्रतिशत का लॉस हो जाता है, बोल रहा है ना, बीस प्रतिशत का लॉस हो जाता है। तो अब ये बताइए बेचा गया मूल्य कितना है, एक रुपया, यानी कि यही है एसपी, यानी विक्रय मूल्य यही है। अब ये बताइए ये जो एसपी है वो कितना परसेंट के बराबर में, ये आप बताइए। ये चीज़ अब दिमाग लगाना, हर क्वेश्चन में ऐसा ऐसा चीज़ अब जब सीख गए ना ये चीज़ कौन कितना परसेंट के बराबर में है, तो धज्जी उड़ा दीजिएगा सारे क्वेश्चन को, सभी क्वेश्चन को आप, सारे ही क्वेश्चन को आप धज्जी उड़ा दीजिएगा। तो अब बताइए ये एसपी कितने परसेंट के बराबर में है, अब हम बताते हैं ये एसपी एट्टी परसेंट के बराबर में है। अब बताइए क्यों, क्योंकि ये बीस परसेंट लॉस पर बेचा था ना, यानी कि हंड्रेड परसेंट होता है सीपी, सीपी हंड्रेड परसेंट होता है, तो बीस परसेंट लॉस में बेचा यानी कि सीपी से कम में बेचा होगा, कितना में कम में, बीस परसेंट कम, यानी कि अस्सी परसेंट में बेचा था। तो अस्सी परसेंट का वैल्यू है यहाँ पे एक रुपया। समझ में आ गया होगा। चलिए रुकिए, इसको मिटाने दीजिए।
अस्सी परसेंट का वैल्यू है एक रुपया। चलिए यहाँ तो अब बताएँ कि एक रुपया में कितनी नारंगियाँ खरीदी गई थी, एक रुपया में कितना नारंगी खरीदा गया था ये पूछ रहा है। तो पहले हंड्रेड परसेंट का वैल्यू निकालते हैं, तो हो गया एट्टी परसेंट का वैल्यू है एक रुपया, तो हंड्रेड परसेंट का पहले वैल्यू निकाल लेते हैं तब ना पता चलेगा क्रय मूल्य का डिटेल हमारे पास आएगा। तो एट्टी परसेंट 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 कट गया, ये ज़ीरो ये ज़ीरो कट गया। आ, ये पूरा पूरा कटेगा नहीं, ठीक है, क्योंकि कटना होता ना तो ये आठ में ना एक जीरो बचा हुआ रहता, जीरो रहता तभी कटता, लेकिन कटेगा नहीं क्योंकि नीचे दस है और दस रहने का मतलब है कि ऊपर में एक जीरो कम से कम रहेगा तभी कटेगा, ठीक है। तो है नहीं तो डायरेक्ट आप क्या कर दिए ज़ीरो पॉइंट एट लिख दीजिए, इतना रुपया, यानी कि ज़ीरो पॉइंट एट रुपया में वो पंद्रह नारंगी खरीदा था, ठीक है। ज़ीरो पॉइंट एट रुपया में वो क्या किया था, पंद्रह नारंगी यहाँ पे वो खरीदा था, ठीक है। अब देखिए बोल रहा है एक रुपये में कितना नारंगी खरीदा था, तो हमारे पास जो इन्फॉर्मेशन है उस अनुसार बना देंगे। चूँकि ज़ीरो पॉइंट एट रुपया में, अच्छा एक चीज़ और, हालांकि नहीं भी दीजिएगा तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन देना सही रहता है। रुपया पैसा रहे ना तो ला, लास्ट में अपने मन से एक ज़ीरो दे दीजिए, ठीक है। तो यहाँ भी दे देते हैं, नहीं भी दीजिएगा तो कोई दिक्कत नहीं है। तो इतना लिखने की ज़रूरत नहीं है, अब शॉर्ट में मारेंगे। इतना रुपया बराबर पंद्रह आम है ना, इतना रुपया बराबर पंद्रह आम। अभी आपको बताएं तो बोल रहा है एक रुपया बराबर में कितना आम खरीदा था, तो पंद्रह बटे ज़ीरो पॉइंट एट ज़ीरो गुना एक का, सॉरी छोड़िए गुना कम हो जाता, कम में बटे तो बटे डेसिमल उड़ाएंगे ऊपर सौ, तो ज़ीरो ज़ीरो काट दीजिए, ये पाँच बार में, ये चार बार में, अब नहीं कटेगा, तो नहीं कटेगा तो ऊपर ऊपर गुना पंद्रह पचे पचहत्तर, पंद्रह पचे पचहत्तर बटे चार। आंसर देखिए पूर्णांक में है या डेसिमल है, तो देख रहे हैं कि हमें सारा सारा का सारा इसमें हम टिक मार दिए यहाँ पे, अच्छा लग गया होगा, कोई बात नहीं। चलिए नारंगी, कुछ हम डेटा गलत लिए हैं लगता है, नारंगी कभी डेसिमल में हो सकता है, नारंगी तो एक दो पंद्रह नारंगी है ना, देखिए हम कहाँ गलती की, यहाँ पे किए हैं, यहाँ पे उल्टा करके लिख दिए हैं, ठीक है। देखिए ये जो आप लिखे हैं ये ना गुना होगा, तो हम गुना इसको कर रहे हैं यहाँ पे, देखिए है कि नहीं, ये गलती है। चलिए फिर से बनाते हैं। क्वेश्चन तो आप समझ गए कैसे बनाना है, बस लिखने में गलती हुआ है, उसके लिए कोई दिक्कत नहीं है। तो eighty percent is equal to one rupees, ठीक है। तो हंड्रेड परसेंट का वैल्यू निकालना था, तो ये हमको लिखना था one by eighty percent into hundred percent, percent percent cut गया, ज़ीरो ज़ीरो कट गया, और अभी काट लेते हैं तो पाँच बार में, ये चार बार में, तो ये हो गया बराबर पाँच बट्टे चार रुपया, ठीक है। डेसिमल में आप बदलना चाहें तो डेसिमल में भी बदल सकते हैं, चलिए बदल लेते हैं, हालांकि नहीं भी बदलिएगा तो चलेगा, फिर भी अंत में उतना आना ही है, वन पॉइंट टू फाइव यही होगा। आ, क्या है देखते हैं, आ, एक बार में लगाए, ठीक है, तो एक डेसिमल उतरा ज़ीरो, दो बार में, हाँ ठीक है, इतना रुपया, एक रुपया पच्चीस पैसा, तो यानी कि पंद्रह नारंगी वो खरीदा था एक रुपया पच्चीस पैसा में, तो, तो कह रहा है कि एक रुपया में कितना नारंगी खरीदा था, तो नारंगी लास्ट में कर देंगे, एक रुपया पच्चीस पैसा बराबर पंद्रह नारंगी, ठीक है। तो हमको कह रहा है एक रुपया में कितना नारंगी, तो एक रुपया में कम ही नारंगी हुआ तो कम में बटा हो जाता है, ऊपर हो जाएगा सौ, पच्चीस से काट देंगे पच्चीस चौक सौ, पच्चीस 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 से पाँच से काट देंगे तीन बार, चार तिया बारह नारंगी, ठीक है, यहाँ लिखेंगे नारंगी, बारह नारंगी, यही हो गया आंसर। देखते हैं है या नहीं, ये रहा हमारा बारह नारंगी, ठीक है। चलिए आगे बनाते हैं, आगे क्या है भाई, कह रहा है एक दुकानदार पाँच रुपया प्रति मीटर की दर से सोलह मीटर कपड़ा बेचकर बीस रुपया की हानि उठाता है। कह रहा है कि वो बेचता है भाई, कि किस किस दर से बेचता है, पाँच रुपया प्रति मीटर की दर से बेचता है, यानी कि एक मीटर को वह पाँच रुपया में बेच रहा है और वो टोटल सोलह मीटर कपड़ा बेचा, तो सोलह मीटर कपड़ा बेचा तो बीस रुपया उसका क्या किया, हानि हो गया। तो कह रहा है पंद्रह प्रतिशत लाभ कमाने के लिए उसे कपड़ा किस दर से बेचना चाहिए। तो देखिए पहले तो ये पता कीजिए, हंड्रेड परसेंट पता कीजिए। तो यहाँ देखिए पाँच रुपया प्रति मीटर बेचता है, यानी एक मीटर पाँच रुपया में बेच रहा है, तो सोलह मीटर टोटल बेचा, तो सोलह मीटर का विक्रय मूल्य पहले निकालिए। सोलह मीटर का विक्रय मूल्य ज़्यादा होगा क्योंकि एक मीटर का विक्रय मूल्य पाँच रुपया, तो सोलह मीटर का विक्रय मूल्य ज़्यादा, ज़्यादा में गुणा सोलह बचे अस्सी रुपया, अस्सी रुपया में वो बेचा। और ये अस्सी रुपया जो बेचा तो फिर भी उसको लॉस हो गया। कितना का लॉस हो गया भाई? बीस रुपया का लॉस हो गया। यहाँ बोल रहा है ना बीस रुपया का लॉस हो गया, यानी बीस रुपया और आता ना तो मतलब ना ही लॉस होता ना ही मतलब लाभ होता, उतना ही रुपया उसको लौट आता, यानी कि सौ रुपया, यानी बीस रुपया कम आया ना तो बीस रुपया और आता, बीस रुपया और आता तो सौ रुपया हो जाता, यानी कि उसका क्रय मूल्य ही था सौ रुपया, तभी ना लॉस हुआ। सौ बीस रुपया कम हो गया ना, यानी कि जितना था उससे बीस रुपया कम, तो कम किया तो अस्सी, यानी कि बीस रुपया जोड़ देंगे तो सौ, यानी क्रय मूल्य हो गया सौ, है कि नहीं। तो अब आगे पूछ, पूछ रहा है, कह रहा है क्रय मूल्य सौ है, तो कह रहा है कि पंद्रह प्रतिशत लाभ कमाना है तो उसे कितना, उसे किस दर से बेचना है, किस दर से, ठीक है। तो पंद्रह यानी कि एक सौ पंद्रह परसेंट में बेचना चाहता है, तो, तो बोल रहा है सोलह मीटर था ना, तो यहाँ ऐसे लिखेंगे सोलह मीटर बराबर बराबर हंड्रेड परसेंट, ठीक है, सौ रुपया छोड़िए, सोलह मीटर का क्रय मूल्य, क्रय मूल्य बराबर सौ रुपया, सौ रुपया में वो खरीदा था लेकिन बेचा वो अस्सी ही रुपया में, ठीक है। अब क्या बोल रहा है कि पंद्रह प्रतिशत वो लाभ कमाना चाहता है, यानी कि एक सौ पंद्रह प्रतिशत में उसको बेचेगा तभी ना पंद्रह प्रतिशत लाभ होगा। तो हम जान रहे हैं कि हंड्रेड परसेंट का वैल्यू कितना, हंड्रेड परसेंट का वैल्यू हंड्रेड है, है कि नहीं। हंड्रेड परसेंट का वैल्यू हो गया हंड्रेड रुपया, है कि नहीं। यही सौ ही रुपया ना क्रय मूल्य है, संयोग से वो हंड्रेड परसेंट के बराबर में है, हंड्रेड परसेंट के बराबर में हंड्रेड रुपया, ठीक है। तो हमको एक सौ पंद्रह प्रतिशत लाभ कमाना है तो एक सौ पंद्रह रुपया प्रतिशत में बेचना होगा, तो hundred by hundred percent into एक सौ पंद्रह परसेंट, परसेंट परसेंट कट गया, दो जीरो दो जीरो कट गया, यानी कि एक सौ पंद्रह रुपया, एक सौ पंद्रह रुपया, ठीक है। एक सौ पंद्रह रुपया में बेचेगा ना तो उसको पंद्रह परसेंट का प्रॉफिट होगा। अब लेकिन बोल रहा है कि किस दर से बेचे, यानी कि एक मीटर का मतलब एक यूनिट का निकालना है, किस दर से बेचे, तो दर निकालेंगे। तो हम जानते हैं कि सोलह मीटर को एक सौ का मतलब विक्रय मूल्य हो जाएगा एक सौ पंद्रह रुपया, तो एक मीटर का कितना होगा ये पूछ रहा है। एक सौ पंद्रह बटे सोलह, डेसिमल में निकालेंगे तो सोलह सोलह सौ बत्तीस, सोलह अड़तालीस, सोलह चौंसठ, सोलह पच्चीस अस्सी, सोलह पच्चीस अस्सी, छः सौ सत्तर, सोलह पच्चीस अस्सी, सोलह छक हाँ तो इसको आप आप ऑप्शन से भी बना सकते हैं। सरस्वती बलिहोतल से, हाँ बलिहोतल से, तो सात बार में, तो सात तो हो जाएगा वो कितना उतर जाएगा, तीन, तीन उतर जाता है। सेवन पॉइंट वन अगर करते हैं तो देखते हैं ऑप्शन में वन एट होगा हमको लगता है, तो सेवन पॉइंट वन, तो सोलह चार हो गया, दस चार चौदह, सोलह आठ अट्ठाईस से। चलिए आपको समझने के लिए इसको हम यहीं पे करके दिखा देते हैं। पहले सोलह हो गया, एक सौ पंद्रह, तो सोलह सती बलि होतल से हम्म, तीन उतरा दशमलव जीरो, एक बार में सोलह, तो ये हो जाएगा चौदह, ठीक है जीरो, तो सोलह आठ अट्ठाईस से एक सौ अट्ठाईस, तो दस में से आठ घटा दो, तीन दो घटा एक कट गया, ठीक है। तो फिर एक ज़ीरो देंगे, तो सरस्वती बलिहोतल से सात बार में, ये लंबा अगर जा रहा है तो आपको दो अंक तक रखना है, तो दस में से आठ दो घटा आठ कट गया, तो ये हो जाएगा ज़ीरो पाँच बार में, तो सोलह पच्चीस अस्सी कट गया, ठीक है। तो ये पूरा पूरा कटा, लेकिन अब देखिए ये नहीं है आंसर में। तो क्या होता है ऐसा कंडीशन में कभी कभी क्या करता है, ये तो हालांकि पूरा पूरा कट गया, लेकिन क्या करता है कभी कभी दो ही अंक तक डेसिमल दिखाता है। तो यहाँ देखिए सेवन पॉइंट वन एट है, ठीक है, ये हो गया हमारा आंसर, ठीक है। आगे आगे बनाते हैं। कह रहा है एक आदमी ने एक घड़ी चार सौ रुपया में खरीदी और दस परसेंट लाभ पर बेच दी। उसने उस मूल्य की दूसरी घड़ी दस प्रतिशत लाभ पर बेच दिया। बताएं कि उसे कितना प्रतिशत लाभ हुआ। देखिए क्या कह रहा है, पूरा समझिए। कह रहा है उसने एक घड़ी चार सौ रुपया में खरीदी और दस प्रतिशत लाभ पर बेच दी, ठीक है। कह रहा है उसने उसी मूल्य की दूसरी घड़ी दस प्रतिशत लाभ पर बेचा, ठीक है। लॉस होना चाहिए, क्वेश्चन क्वेश्चन गलत है, देखते हैं, बताएंगे उसे कुल कितना प्रतिशत लाभ हुआ। ये क्वेश्चन मिलाने दीजिए। हाँ देखिए ये क्वेश्चन गलत था, हम देख देखें क्योंकि यहाँ पे जो है, यहाँ जो है लाभ जो लिखा हुआ है लाभ नहीं बल्कि यहाँ पे होना चाहिए हानि, यहाँ हानि होगा, हानि। ओके इधर ऐसे लिखते हैं हानि, ठीक है, हानि है, ध्यान रखिएगा। ये एरो लगा हुआ है ऊपर की ओर। तो अब पढ़ते हैं। कह रहा है एक आदमी ने एक घड़ी चार सौ रुपये में खरीदी और दस प्रतिशत लाभ पर बेच दिया। फिर दूसरा घड़ी वो उसी मूल्य का दूसरा घड़ी यानी कि चार सौ रुपया का वो भी घड़ी था, उसको वो बेचा तो दस प्रतिशत का हानि पर बेचा, यानी एक को दस प्रतिशत पर ला दस प्रतिशत के लाभ पर बेचा और एक को दस प्रतिशत के हानि पर बेचा। तो बोला बताएं कि उसे कितना प्रतिशत लाभ हुआ। हालांकि इसको आप बना सकते हैं, तो इसको आप बनाइए, ये बनाइएगा इसको, हालांकि हम समझा देते हैं। ये क्वेश्चन हालांकि कोई टफ चीज़ नहीं है। क्या है कि उतना ही रुपये का एक घड़ी था चार सौ का, दूसरा घड़ी भी था चार सौ का, इस पर वो कमाया दस प्रतिशत, ठीक है। तो मान लेते हैं कि वो चार सौ दस रुपया में वो बेचा तो दस रुपया का लाभ हुआ, लेकिन इसमें वो क्या किया, उतना रुपया घाटा हो गया, यानी कि तीन सौ नब्बे रुपया में वो बेचा। तो टोटल में उसको आठ सौ रुपया मतलब मान लीजिए कि खर्च हुआ था। तो अब देखिए टोटल उसके पास कितना आया होगा, तो पता चला कि आठ सौ रुपया आया, तो यानी कि उसको ना ही लाभ हुआ ना ही हानि हुआ, ठीक है। तो यहाँ हुआ जीरो परसेंट, ठीक है, जीरो प्रतिशत लाभ।
आगे। आगे बढ़ते हैं। आगे कह रहा है कि एक आदमी ने पाँच रुपये प्रति दर्जन की दर से दस दर्जन केले खरीदे, बीस केले सड़ गए, शेष केलों की वह किस दर से बेचे कि बीस प्रतिशत का लाभ हो। ये भी सिंपल क्वेश्चन है, इसको आप बनाइए पहले, उसके बाद मेरा देखिएगा। हालांकि हम इसको बना देते हैं। क्या करें, एक आदमी ने पाँच रुपये प्रति दर्जन की दर से दस दर्जन केले खरीदे, तो दस दर्जन केले का मतलब क्रय मूल्य निकालते हैं। दस दर्जन, दस दर्जन केला का क्रय मूल्य बराबर ज़्यादा होगा, क्योंकि देखिए एक दर्जन का दाम, एक दर्जन का क्रय मूल्य है पाँच रुपया, तो दस दर्जन केला खरीदना तो दस दर्जन का ज़्यादा हो जाएगा, ज़्यादा में गुना हो जाता है तो पचास रुपया हो जाएगा। ठीक है, आगे कह रहा है बीस केले सड़ गए, ठीक है, बीस केले सड़ गए, तो बीस केला सड़ गया तो यानी कि उसके पास अब कितना केला बचा होगा, उसी को ना बेचा। बोला है शेष केला को वह किस दर से बेचे, तो पहले पता करते हैं हमको कितना केला बचा। तो अब मान लीजिए दस दर्जन केला है, उसमें से बीस दर्जन, बीस केला घटा, बीस दर्जन केला नहीं, बीस केला सड़ गया, तो कैसे करेंगे? तो इसको पहले पता करते हैं ये टोटल कितना केला है, तो हम जानते हैं। तो उसके लिए पता करने के लिए हमारे पास एक इन्फॉर्मेशन होता है, क्या होता है कि कितना केला है ये पता करना है। तो केला को इधर लिखेंगे, दर्जन को इधर लिख देंगे। तो हम जानते हैं कि एक दर्जन बराबर बारह केला होगा, बारह पीस होता है ना, बारह केला। तो हमको दस दर्जन का मालूम करना है, तो हमको इतना लिखने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, जिस तरह से ये किए ना, ये वाला क्रय मूल्य निकाले, उसी तरह से ये किए। हम जानते हैं एक दर्जन का, एक दर्जन में दस केला होता है, तो दस दर्जन में कितना केला होगा, ज़्यादा तो केला होगा तो ज़्यादा, तो लिखेंगे दस दर्जन बराबर ज़्यादा हम गुना होगा तो बारह गुना दस यानी एक सौ बीस केला, यानी एक सौ बीस केला था। इसमें से बीस केला क्या हो गया उसका, सड़ गया, कारण बीस केला सड़ गया, तो बचा हुआ केला कितना, यानी शेष केला कितना है, शेष केला, शेष केला बराबर सौ केला, सौ शेष सौ केला है, एक सौ बीस केला था ना, उसके बाद बीस केला सड़ गया तो सौ ही केला बचा ना। अब कह रहा है कि इस सौ, इसी सौ केला को किस दर पर बेचें, यहाँ बोला है किस दर पर बेचें कि बीस प्रतिशत का लाभ हो, यानी कि एक सौ बीस प्रतिशत में बेचना है चाह रहा है उसको। तो हम जान रहे हैं हंड्रेड परसेंट का वैल्यू है, हंड्रेड परसेंट बराबर है पचास रुपया पचास रुपया है। तो कह रहा है बीस प्रतिशत का लाभ कमाने तो बीस प्रतिशत बोल रहा है ना? आ, हाँ बीस प्रतिशत का लाभ हो कितने भाव से बेचे। तो पहले एक सौ बीस प्रतिशत का निकाल लेते हैं तब हमको हमारे पास एक कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आ जाएगा। जैसे ही कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आ जाएगा तो उसके बाद हम निकाल लेंगे भाव निकाल लेंगे दर निकाल लेंगे। तो परसेंट परसेंट कट गया एक ज़ीरो एक ज़ीरो कट गया ये ज़ीरो ये ज़ीरो कट गया तो बारह पच्चीस साठ रुपया। ठीक है? यानी कि साठ रुपया में बेचेगा ना बचा हुआ केला को तो बीस प्रतिशत का लाभ होगा। ठीक है? तो यानी कि भाव पूछ रहा है। पहले तो भाव पूछा था, हम जानते हैं कि साठ रुपया में, साठ रुपया में कितना केला बेचा? साठ रुपया में सौ ही केला बेचा था, क्योंकि बीस केला तो सड़ गया था। साठ रुपया में सौ केला। तो बोल रहा है एक रुपया में कितना केला? तो एक रुपया में कम ही केला हुआ। कम में क्या करते हैं? बटे ज़ीरो ज़ीरो कट गया। तो ये कटा तीन बार में, ये कटा पाँच बार में, यानी पाँच बटे तीन केला। तो डेसिमल में है, डेसिमल में है तो डेसिमल में आप निकालिए, ठीक है। तो निकाल के देखते हैं, तो एक दशमलव, ठीक है, सिक्स। अब ये सिक्स करिएगा ना तो सिक्स सिक्स आते चला जाएगा, आप भाग लगा के देखिएगा तो सिक्स है ना, तो देखना पड़ेगा दो अंक तक क्या है। वन, वन पॉइंट सिक्स कहाँ पे है, कहाँ प्रति दर्जन क्या कर रहा है, केले को वह किस दर से बेचे। देखिए हम क्या किए, प्रति पीस पे निकाले हैं आंसर, प्रति केला पे निकाले हैं, है ना। देखिए आपको ये सब भी दिमाग लगाना होगा। यहाँ हमको क्या निकला, एक रुपया में यानी कि इतना केला वो बेचा, एक रुपया में इतना केला, लेकिन वो भाव वहाँ पे कैसे आंसर में दिया है, प्रति दर्जन, ठीक है, यानी कि दर्जन के भाव से हमको शो करना है, दर्जन के भाव से, ठीक है। तो दर्जन के भाव से शो करने के लिए हमको क्या करना होगा कि इसको दर्जन में बदल लीजिए। मान लीजिए तो बारह केला का दाम निकालेंगे तब ना पता चलेगा। बारह केला प्रति दर्जन पूछ रहा है ना, यानी कि बारह केला का दाम पूछ रहा है ना प्रति दर्जन। तो इसको मिटाइए, आप उलट के लिख दीजिए, ज़्यादा सही रहेगा।
सौ केला बराबर साठ रुपया है ना, तो बारह केला का दाम हमको निकालना होगा, है कि नहीं, क्योंकि प्रति दर्जन बोला है, प्रति दर्जन मतलब दर्जन मतलब बारह, तो सौ गुना बारह, जीरो जीरो काट दीजिए, ये हो गया तीन बार में, ये हो गया पाँच बार में, ऊपर ऊपर मल्टीप्लाई कीजिए तो छत्तीस बटे पाँच। अब इसको हम क्या करेंगे, डेसिमल बदलें, पाँच पंचसती पैंतीस दशमलव दो, यहाँ पर जीरो लीजिए, इतना रुपया, सात सात रुपया बीस पैसा, सेवन पॉइंट टू जीरो रुपया, यानी कि बारह केला का दाम सात रुपया बीस पैसा, यानी कि सात रुपये बीस, सात रुपया बीस पैसा प्रति दर्जन, है ना, सात रुपया बीस पैसा हो गया आंसर, ये हो गया आंसर। ठीक है, आपको प्रैक्टिस करना है बहुत, जैसे जितना बड़ा प्रैक्टिस कीजिएगा ना उतना बार देखिएगा ना आपको पहले वाले से, पहले बार से हल्का होते चला गया है। ठीक है, आ गया, प्रैक्टिस आप कीजिए तो देखिए अभी आपको थोड़ा सा जटिल लग रहा है, फिर बनाइएगा, जटिल नहीं नहीं भी लग रहा है ना तो फिर बनाइएगा ना दोबारा, तो फिर पता चला कि कुछ और भी क्लियर हो गया, कुछ और भी आपको नया चीज़ समझ में आ गया दिमाग में। अच्छा, करा है एक व्यापारी 20 किलोग्राम चना 125 रुपया में खरीद कर उसे सात रुपये प्रति किलोग्राम की दर से बेचता है, उसे कितना प्रतिशत लाभ हुआ, इसको भी आप बनाइएगा। आगे देखते हैं, चलिए इसको देखते हैं। कह रहा है भास्कर ने बीस किलो, बीस किलो है चीनी पैंतालीस रुपये में खरीदा और तीन रुपये प्रति किलो की दर से बेच दिया, तो उसे कितना प्रतिशत लाभ हुआ, ये सब अब आपको बनाना है। आगे, एक दुकानदार पंद्रह रुपये प्रति पुस्तक की दर से नौ पुस्तकें खरीदता है, नौ पुस्तक क्या करता है, खरीदता है, उसको इतना रुपया में बेचता है, प्रतिशत में लाभ ज्ञात कीजिए, यानी कि लाभ को प्रतिशत में ज्ञात करना है। आगे इसको भी आप बनाइएगा। यदि ग्यारह मीटर कपड़ा सौ रुपया में खरीदा जाए और उसे एक सौ दस रुपया में दस मीटर के भाव से बेचा जाए तो प्रतिशत लाभ मालूम करें, इसको भी आपको बनाना है। तो चलिए आज के लिए इतना ही। कुछ क्वेश्चन आपको छोड़ दें, और ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको बताए हैं, और उससे भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आपको बनाने के लिए छोड़ दिए हैं, वो आपको ज़रूर से ज़रूर बनाना है। ऐसा ऐसा क्वेश्चन पे आप जब जीत हासिल कर लीजिएगा ना, तो आपके सामने कुछ भी नहीं है कोई भी क्वेश्चन। ठीक है, तो चलिए आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।